नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का the storyteller में। और आज हम लेकर आए हैं आपके लिए कर्नाटक के द्वितीय और तृतीय युद्ध की कहानी। तो सर्वप्रथम हम बात करेंगे द्वितीय युद्ध की कहानी, किस तरह से युद्ध हुआ, क्या कारण रहे उसके। जिस तरह से हमने इससे पहले के वीडियो में देखा कि किस तरह से ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार को लेकर के भारत में संघर्ष की स्थिति बनी और यहाँ पे संघर्ष हो गया, उसी तरह से अगर दूसरे युद्ध को देखें तो वो भी एक तरह से उत्तराधिकार का युद्ध था, लेकिन वो भारत में उत्तराधिकार का युद्ध था, क्योंकि ये घटना शुरू होती है निजाम की मृत्यु पर सन 1748 से। तो आइए जानते हैं बिना किसी देरी किए हुए डिटेल में। सन 1748 में जब निजाम की मृत्यु हुई, निजाम बोले तो हैदराबाद का निजाम था, जब उसकी मृत्यु होती है उसका नाम था निजाम उल मुल्क आसफ जाह और उसकी मृत्यु हो गई। इसके पश्चात उसके पुत्र नासिर जंग ने उत्तराधिकारी होने का दावा किया और साथ ही उसके भांजे मुजफ्फर जंग ने भी उत्तराधिकार का दावा कर दिया। तो अब दोनों में संघर्ष की स्थिति बन गई और उधर कर्नाटक में अनवरुद्दीन और चंदा साहब के मध्य उत्तराधिकार का संघर्ष शुरू हो गया। ये वही चंदा साहब थे जिन्हें सन 1741 में जब मराठों ने आक्रमण किया था तो कैद किया था, उन्होंने ऐन वक्त पर इन्हें छोड़ दिया और अब इन सब का फायदा उठाया एक फ्रांसीसी गवर्नर जिसे हम कहते हैं डुप्ले। और डुप्ले ने इस स्थिति का बखूबी फायदा उठाया। उसने हैदराबाद में मुजफ्फर जंग को निजाम बनाने और कर्नाटक में चंदा साहब को नवाब बनाने का वायदा कर दिया। तत्पश्चात तीनों की संयुक्त सेनाएं अर्थात डुप्ले, चंदा साहब और मुजफ्फर जंग की सेनाएं जो है अंबूर के युद्ध में शामिल होती हैं सन 1749 में, और इन्होंने संयुक्त रूप से अनवरुद्दीन पर यानी कर्नाटक पर हमला कर दिया। इस युद्ध में संयुक्त सेना यानी डुप्ले, मुजफ्फर जंग और चंदा साहब की सेना विजयी रही और अनवरुद्दीन मारा गया। उसका उत्तराधिकारी अली मोहम्मद भागकर त्रिचनापल्ली के दुर्ग में शरण ले ली। तत्पश्चात डुप्ले ने चंदा साहब को कर्नाटक का नवाब घोषित कर दिया और उसके बदले में चंदा साहब ने उसे भारी भरकम भेंट की, जिसमें से 80 गांव की जागीर दी गई थी जो उत्तरी सरकार की थी। और साथ ही इसके पश्चात डुप्ले ने चंदा साहब से कहा कि त्रिचनापल्ली दुर्ग को भी घेरा डाल दिया जाए। और इसके पश्चात सेनाओं ने त्रिचनापल्ली के दुर्ग पर, जहां अली मोहम्मद ने शरण लिया था, उस दुर्ग पर भी घेरा डाल दिया।
इधर अंग्रेजों ने जब सोचा, इधर जब अंग्रेजों ने देखा कि फ्रांसीसियों को मदद मिल रही है, इससे काफी फायदा पहुंच रहा है, तो वो भी चुप नहीं बैठे। उन्होंने नासिर जंग की मदद करने की सोची और इसके पश्चात नासिर जंग और अंग्रेजों की संयुक्त सेना ने दूसरी संयुक्त सेना यानी मुजफ्फर जंग, चंदा साहब और डुप्ले की जो संयुक्त सेना थी, इससे संघर्ष किया और ये संघर्ष हुआ जिंजी नदी के तट पर और इस दौरान नासिर जंग विजयी रहा, परंतु उसी दौरान उसकी सेना में विद्रोह हो गया और जिसमें नासिर जंग मारा गया। तत्पश्चात तुरंत इस स्थिति का फायदा उठाते हुए डुप्ले ने मुजफ्फर जंग को निजाम घोषित कर दिया और निजाम बनते ही मुजफ्फर जंग ने पुनः उपहारों की झड़ी लगा दी। पचास लाख रुपए कंपनी को, पांच लाख रुपए फ्रांसीसी सैनिकों को दिए गए। साथ ही यहां तक कहा जाता है कि बीस लाख रुपए खाली डुप्ले को दिए गए थे और उसके साथ ही एक लाख रुपए की जागीर भी डुप्ले को दी गई थी। और इसके पश्चात निजाम पांडिचेरी की तरफ रवाना होता है और इसके साथ था बुस्सी, जनरल बुस्सी था, फ्रांसीसी जनरल था, और रास्ते में ही पठानों के जरिए हत्या कर दी जाती है। बुस्सी ने तुरंत मोर्चा संभाला और इसके पश्चात निजाम के दूसरे बेटे सलावत जंग को निजाम घोषित कर दिया। अंग्रेज अब अली मोहम्मद को लाना चाहते थे क्योंकि उनका एक दाव तो फेल हो गया क्योंकि नासिर जंग मारा गया। तत्पश्चात क्लाइव की एंट्री होती है, एक बड़ा ही बुद्धिमान, चतुर और चपल, जो कि शुरुआत में मात्र एक क्लर्क था और वो किस तरह से आगे अपने पोस्ट पर बढ़ेगा ये भी हम देखेंगे। लेकिन यहां पर क्लाइव की एंट्री होती है और यहीं से क्लाइव का उत्थान शुरू होता है। और क्लाइव ने कहा कि इस समय हमें अर्काट पर घेरा डालना चाहिए। और तत्पश्चात सन सत्रह सौ बावन में एक मराठी मोरारी राव के सहयोग से अर्काट पर घेरा डाल दिया गया और अर्काट पर विजय प्राप्त कर ली। और इसके पश्चात चंदा साहब भागकर त्रिचनापल्ली पहुंच गया और वहां पर एक तंजौर के राजा ने उसकी हत्या कर दी। इसके पश्चात मोहम्मद अली नवाब बन गया और अंग्रेज इस दौरान विजयी रहे अपनी नीति को पूरा करने में। और इसके पश्चात सन सत्रह सौ चौवन में डुप्ले को फ्रांस वापस बुला लिया जाता है और नया गवर्नर जनरल बनकर आता है गोडेहू। और गोडेहू जब गवर्नर जनरल बनकर आया तो उसने युद्ध को समाप्त करने के लिए अंग्रेजों से पांडिचेरी की संधि कर ली। दोनों के क्षेत्र इस संधि के अनुसार वापस कर दिए गए। साथ ही संधि के दौरान कहा गया कि मुगल सम्राट या अन्य नरेशों की जो भी उपाधियां दी गई हैं उसे त्याग दिया जाएगा। बुस्सी को हैदराबाद में ही बना रहने दिया गया। डुप्ले ने उस वक्त लिखा था कि गोडेहू ने अपने देश के विनाश और सम्मान पर हस्ताक्षर किया है।
अंग्रेज हालांकि कुल मिला जुला के फायदे में रहे, हालांकि फायदा तो फ्रांसीसियों का भी हुआ। अंग्रेजों का फायदा इस तरह से हुआ क्योंकि वो मोहम्मद अली को नवाब बनाना चाहते थे तो उसमें सफल हुए, और लेकिन फ्रांसीसियों को फायदा इस वजह से हुआ क्योंकि जब हैदराबाद में निज़ाम उनके मन मर्जी का था तो इस वजह से निज़ाम ने उन्हें चार जिले एल्लौर, मुस्तफ़ा नगर, राजमुंदरी तथा चिकाकोल जो उत्तरी सरकार में अवस्थित थे वो प्राप्त करी। और इसके पश्चात ऐसा लग रहा था कि अब शांति बरकरार रहेगी और दोनों देशों के जो प्रधान थे यूरोप में उनके आपस में इस संधि की पुष्टि करने की देरी मात्र थी, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। और उसी बीच यूरोप में शुरू हो गया सन 1756 से ही सप्तवर्षीय युद्ध, जिसमें फ्रांस और यूरोप, फ्रांस और ब्रिटेन दोनों एक दूसरे के आमने सामने खड़े थे। और इधर इसी कारण से उन सप्तवर्षीय युद्धों का परिणाम रहा कि भारत में तीसरा आंग्ल और कर्नाटक युद्ध का माहौल बनने लगा, जो सन 1756 से लेकर के सन 1763 तक चला। तो आइए जानते हैं कि किस तरह से कर्नाटक का तीसरा युद्ध हुआ। जब यूरोप में सप्तवर्षीय युद्ध आरंभ हुए सन 1756 में, तो उसी दौरान सन 1757 में भारत में भी ये दोनों कंपनियां एक दूसरे पर आक्रमण करना शुरू कर दी। फ्रांसीसियों ने त्रिचनापल्ली पर अधिकार करने की कोशिश की परंतु असफल रहे। हालांकि कर्नाटक का अधिकांश भाग अगर कोई जीता तो वो फ्रांसीसी ही थे। इधर अंग्रेजों ने चंद्रनगर, बालासोर, पटना, कासिम बाजार की फैक्ट्रियों पर कब्जा कर लिया सन 1757 तक। लेकिन कहा जाता है कि वास्तविक युद्ध अभी भी नहीं हुआ था क्योंकि अभी भी कोई परिणाम नहीं निकल रहा था। और इसी दौरान सन 1758 में काउंट डी लाली गवर्नर बनकर भारत आता है। फ्रांसीसियों का गवर्नर था ये। और लाली जब गवर्नर बनकर भारत आया तो उसने फोर्ट सेंट डेविड पर कब्जा कर लिया। लेकिन उसी दौरान अंग्रेजों की जब नौसेना बेड़ा वहां पे पहुंचा तो लाली को सेंट डेविड से जो है हटना पड़ा। और इसके पश्चात सन 1760 में 22 जनवरी सन 1760 को दोनों के बीच में एक निर्णायक युद्ध हुआ, जिसे हम बहुत ही अच्छी तरह से जानते हैं कि वो लड़ाई वांडीवास की लड़ाई थी। और इसके पश्चात काउंट डी लाली इस युद्ध में पराजित हुआ। और मालसन ने लिखा इसी दौरान, वांडीवास के युद्ध ने उस महान भवन को ध्वस्त कर दिया जिसे ड्यूमा और डुप्ले ने निर्मित किया था। तत्पश्चात सन 1761 में फ्रांसीसी जो है पांडिचेरी को भी हार गए। और इसके पश्चात जब सप्तवर्षीय युद्ध समाप्त हुआ सन 1763 में, तो वहां पे यूरोप में पेरिस की संधि हुई। और इस संधि में भारत में कंपनी की स्थिति केवल व्यापारिक की भांति रह गई, केवल व्यापार करने की इसको छूट मिली, किलेबंदी और सैनिक रखने से इसको मनाही कर दी गई। और यहीं से इस युद्ध के पश्चात पूरी तरह से फ्रांसीसियों का जो साम्राज्यवादी सपना था भारत में, वो एक तरह से समाप्त हो गया।
तो उम्मीद करते हैं आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा, और अगर आपको कहीं भी डाउट हो तो आप मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में आप जाएं और सीधे वहां पे क्वेश्चन करें, इसका जवाब आपको तुरंत दिया जाएगा। और हाँ, अगर एक बार में नहीं बल्कि एक से अधिक बार, एक दो बार आप वीडियो को देखें तो आपको ये कहानी पूरी तरह से याद हो जाएगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, और अगला वीडियो हमारा होगा मुगल साम्राज्य का पतन और विघटन कैसे हुआ इस पर। तो तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए the storyteller को। नमस्कार, धन्यवाद।